हेलो इन्वेस्टर्स, मार्केट से एक से बढ़कर एक बड़ी और एक से बढ़कर एक धमाकेदार खबर निकल करके आ रही है। एंड इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को rec लिमिटेड और bel यानी कि भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड के साथ में टोटल में 11 ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहां पे stock bonus, stock split and dividend announce कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सारे के सारे अनाउंसमेंट्स एकदम लेटेस्ट हैं। पहले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है प्राज इंडस्ट्रीज लिमिटेड। ये जो वीडियो है आज मंडे के दिन ही मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं, बट मार्केट ओपनिंग से पहले रिकॉर्ड कर रहा हूं। तो जितने भी शेयर्स के आप करंट प्राइस देख रहे हैं ये सभी के सभी लास्ट ट्रेडिंग सेशन के क्लोज्ड प्राइस हैं। अब प्राज इंडस्ट्रीज के शेयर के अंदर में लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे हमें लगभग साढ़े तीन परसेंट की तेजी देखने को मिली थी और कंपनी का जो शेयर है 518 रुपीस के ऊपर में क्लोज हुआ था। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो प्राज इंडस्ट्रीज ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है सिक्स रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में छह रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। डिविडेंड वैल्यू काफी अच्छा है। साथ ही साथ में कंपनी के क्वार्टर फोर रिजल्ट्स भी सामने आए हैं जो कि काफी ज्यादा हेल्दी हैं, बिकॉज कंपनी के क्वार्टर फोर के अंदर में जो प्रॉफिट है वो सेवन परसेंट से इंक्रीज होता हुआ देखने को मिला है। तो क्वार्टर फोर रिजल्ट्स भी काफी अच्छे हैं, डिविडेंड अनाउंसमेंट भी काफी अच्छा है, बट डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो भी फिलहाल अपकमिंग में है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है मागना इलेक्ट्रो कास्टिंग्स लिमिटेड। इस कंपनी के शेयर के ऊपर में लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे हमें पॉइंट फोर सिक्स परसेंट के एक अपसाइड नोट के ऊपर में क्लोजिंग देखने को मिली थी और कंपनी का जो शेयर है फोर हंड्रेड एंड फिफ्टी नाइन रुपीस के ऊपर में क्लोज हुआ था। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो मागना इलेक्ट्रो कास्टिंग्स ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है फाइव रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में पांच रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। अगेन ये डिविडेंड अनाउंसमेंट भी काफी अच्छा है, बट इसको देने की भी एक्स डेट रिकॉर्ड डेट जो है अभी तक कंपनी ने अनाउंस नहीं करी है। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बिकॉज जैसी एक्स डेट्स और रिकॉर्ड डेट्स आ जाएंगी मैं आप लोगों को डेफिनेटली सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है विस्को ट्रेड एसोसिएट्स लिमिटेड। इस कंपनी के शेयर के ऊपर में लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे हमें दो परसेंट की गिरावट देखने को मिली और कंपनी का जो शेयर है टू हंड्रेड एंड एटी नाइन रुपीस के ऊपर में क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो विस्को ट्रेड एसोसिएट्स ने जो है यहाँ पे stock split अनाउंस कर दिया है टू इस टू टेन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी के दो शेयर्स हैं तो वो टोटल में दस शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएंगे। चाहे फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हों, आप लोगों का हर एक शेयर यहाँ पे पांच पांच शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड फाइनली कंपनी ने जो है stock split को देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अनाउंस कर दी है, जो कि फोर्टीन्थ ऑफ जून यानी कि चौदह जून की रहने वाली है।
अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है श्रीजी ट्रांसलॉजिस्टिक्स लिमिटेड। इस कंपनी के शेयर के ऊपर में लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे हमें दो परसेंट से ज़्यादा करेक्शन देखने को मिला और कंपनी का जो शेयर है ट्वेंटी सिक्स रुपीज़ के ऊपर में क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो श्रीजी ट्रांसलॉजिस्टिक्स ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है ज़ीरो पॉइंट वन ज़ीरो रुपीज़ का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में टेन पैसे यानी कि दस पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा। डिविडेंड वैल्यू ना ही ज़्यादा अच्छा है ना ही बेकार है, एक एवरेज एक डिसेंट डिविडेंड अनाउंस करा गया है। याद रखिएगा ये एक पेनी स्टॉक है, बाकी डिविडेंड को देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट जो है अभी तक कंपनी ने अनाउंस नहीं करी है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है एम एम फोर्गिंग्स लिमिटेड। इस कंपनी के शेयर के ऊपर में फ्राइडे के सेशन पे हमें एक परसेंट की तेजी देखने को मिली थी और कंपनी का जो शेयर है one thousand two hundred and nine rupees के ऊपर में क्लोज हुआ था। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो एम एम फोर्गिंग्स ने जो है यहाँ पे स्टॉक बोनस अनाउंस कर दिया है वन इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको एक शेयर एज अ बोनस मिलेगा। टोटल में जो आपका एक शेयर है वो दो शेयर्स में कन्वर्ट हो जाएगा। इन शॉर्ट आप लोग ये भी कह सकते हैं आपके पास में इस कंपनी के जितने भी शेयर्स हैं वो सभी के सभी यहाँ पे डबल हो जाएंगे। एंड इस बोनस को भी देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट अभी अपकमिंग में है। आप लोग डेफिनेटली चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बिकॉज जैसी एक्स डेट्स और रिकॉर्ड डेट्स आ जाएंगी मैं आप लोगों को डेफिनेटली सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है बी ई एल यानी कि Bharat electronics limited. Last trading session पे बी ई एल का जो शेयर है दो परसेंट से ज्यादा की तेजी दिखाता हुआ देखने को मिला था और टू हंड्रेड एंड नाइंटी सिक्स रुपीज के ऊपर में क्लोज हुआ था। अब भारत इलेक्ट्रॉनिक्स की तरफ से एक काफ़ी बड़ी एंड एक काफ़ी पॉजिटिव अपडेट निकल करके आ रही है। बेसिकली यहाँ पे चॉइस ब्रोकिंग करके एक काफ़ी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है एंड चॉइस ब्रोकिंग ने जो है भारत इलेक्ट्रॉनिक्स के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और यहाँ पे जो टारगेट प्राइस दिया गया है वो थ्री हंड्रेड एंड थर्टी रुपीज़ का दिया है। तो लगभग टू हंड्रेड एंड नाइंटी सिक्स रुपीज़ से लेकर के थ्री हंड्रेड एंड थर्टी रुपीज़ तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे चॉइस ब्रोकिंग एक्सपेक्ट करके चल रहा है भारत इलेक्ट्रॉनिक्स के शेयर के ऊपर में। और साथ ही साथ में चॉइस ब्रोकिंग ने जो है यहाँ पे स्टॉप लॉस भी रिकमेंड किया है जो कि टू हंड्रेड एंड सेवेंटी फाइव रुपीज़ का रहेगा। तो दो सौ पचहत्तर रुपये का स्टॉप लॉस देते हुए एक फुल फ्लेज्ड ब्रोकरेज कॉल जो है यहाँ पे चॉइस ब्रोकिंग ने प्रोवाइड करा है भारत इलेक्ट्रॉनिक्स के शेयर के ऊपर में। अब देखा जाए B E L as a company काफ़ी स्ट्रांग है, चाहे फंडामेंटली देखिए चाहे फाइनेंशियली देखिए। साथ ही साथ में एक पी यूनिट होने की वजह से यहाँ पे कंपनी के पास में गवर्नमेंट का सपोर्ट और इन्वेस्टर का ट्रस्ट हमेशा मौजूद है। ऑल ओवर कंपनी के अंदर एज सच कोई प्रॉब्लम हमें देखने को नहीं मिलता। एंड फोर्थ जून यानी कि कल के दिन यहाँ पे फाइनली हमें इलेक्शंस के रिजल्ट आते देखने को मिलेंगे। और अगर रूलिंग गवर्नमेंट वापस से कंटिन्यू करती है अपना अगला टेन्योर तो डेफिनेटली भारत इलेक्ट्रॉनिक्स के शेयर के ऊपर में आप लोगों को एक मैसिव रैली देखने को मिलेगी। और ये जो थ्री हंड्रेड थर्टी रुपीज़ का टारगेट है, ये विद इन फ्यू डेज आपको इजीली अचीव होता हुआ देखने को मिल जाएगा। और हो सकता है एक दो दिन में ही अचीव हो जाए, बट फिर भी अगर आप यहाँ पे BEL के शेयर को परचेस कर रहे हैं तो थ्री थर्टी रुपीज़ का जो टारगेट है शॉर्ट टर्म पर्सपेक्टिव वाइज लेकर के चलिएगा, एटलीस्ट मिनिमम वन वीक का समय दीजिएगा। हो सकता है एक दो दिन में भी अचीव हो जाए, बट आप थोड़ा सा सेफली वर्क करें, एक हफ्ते तक का समय लेकर के चलें। ज़्यादा हड़बड़ी करेंगे तो वो कैपिटल आप इसमें इन्वेस्ट कर देंगे जिसकी आपको अर्जेंट नीड है, तो आपको ना चाहते हुए भी कंपनी के शेयर्स को एग्जिट करना पड़ेगा। तो मैं यही सजेस्ट करूंगा, शॉर्ट टर्म में काफ़ी इजीली, काफ़ी स्मूथली थ्री हंड्रेड थर्टी रुपीज़ का टारगेट आपको अचीव होता हुआ देखने को मिल जाएगा। तो आराम से आप BEL के शेयर के ऊपर में इन्वेस्ट कर सकते हैं। बाकी ज़रूर से भारत इलेक्ट्रॉनिक्स के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है R E C limited. Rec limited के शेयर के ऊपर में लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे लगभग दो परसेंट की गिरावट हमें देखने को मिली थी और कंपनी का जो शेयर है फाइव हंड्रेड एंड थर्टी एट रुपीस के ऊपर में क्लोज हुआ था। अब अगेन रेक लिमिटेड की तरफ से भी एक काफी बड़ी एंड एक पॉजिटिव अपडेट निकल करके आ रही है। बेसिकली चॉइस ब्रोकिंग करके ही जो ब्रोकरेज फर्म है, इन्होंने जो है आर ई सी लिमिटेड के शेयर के ऊपर में भी बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और यहाँ पे जो टारगेट प्राइस दिया गया है वो सिक्स हंड्रेड एंड ट्वेंटी फाइव रुपीस का दिया है। तो लगभग फाइव थर्टी एट रुपीस से लेके सिक्स ट्वेंटी फाइव रुपीस तक की एक जो बड़ी रैली है वो यहाँ पे चॉइस ब्रोकिंग एक्सपेक्ट करके चल रहा है आर ई सी लिमिटेड के शेयर के ऊपर में। और यहाँ पे भी चॉइस ब्रोकिंग ने जो है स्टॉप लॉस रिकमेंड किया है जो कि फोर हंड्रेड एंड नाइन्टी रुपीस का रहेगा। तो चार सौ नब्बे रुपए का छोटा स्टॉप लॉस देते हुए एक फुल फ्लेज्ड ब्रोकरेज कॉल जो है चॉइस ब्रोकिंग ने आर ई सी लिमिटेड के शेयर के ऊपर में भी प्रोवाइड करी है। अब देखा जाए ये भी एक पीएसयू यूनिट है तो गवर्नमेंट बैक्ड है कहीं ना कहीं कह सकते हैं। साथ ही साथ में फंडामेंटली फाइनेंशियली भी काफ़ी स्ट्रांग है। कंपनी की लोन बुक्स यहाँ पे इंक्रीज हो रही हैं, जितनी ज़्यादा इंक्रीज होंगी उतनी अच्छी बात है, कंपनी का रेवेन्यू और प्रॉफिट भी उतना ही ज़्यादा बढ़ेगा। कहीं ना कहीं देखा जाए कंपनी ऑलरेडी पास्ट में अपने इन्वेस्टर्स को काफ़ी मैसिव रिटर्न्स बना करके दे चुकी है और ये जो सिक्स हंड्रेड एंड ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का टारगेट है वैसे तो आपका शॉर्ट टर्म का टारगेट रहने वाला है, बट मैं यही सजेस्ट करूंगा हो सके तो आपका व्यू मिड टर्म तक का रखिएगा, उसके हिसाब से आप इजीली इसमें इन्वेस्ट फिर कर पाएंगे। शॉर्ट टर्म में काफ़ी हाई प्रोबेबिलिटी है टारगेट आपको अचीव होता देखने को मिल जाए, बट आपका व्यू जो है at least please mid term का रखिएगा। बाकी ज़रूर से अगर आप लोग चाहें तो आर ई सी लिमिटेड के शेयर को भी आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हैं, काफ़ी अच्छी और काफ़ी क्वालिटी कंपनी है। तो आर ई सी लिमिटेड और BEL दोनों कंपनीज के शेयर्स को आपकी नज़रों के अंदर में बना के रखिएगा। एंड इन दोनों के अलावा आपको जिस भी कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए, तो उस पर्टिकुलर शेयर को आपको उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। बाकी इस वीडियो के अंदर में इतना ही। यही 11 स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split and dividend announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Fino media के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.